इस वीडियो में हम लोग जानेंगे चैप्टर थ्री के बारे में और ये चैप्टर हम लोगों को बताएगा Synthetic Fibres और Plastics के बारे में। इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे Synthetic Fibres क्या होता है, उसका क्या डिस्क्रिप्शन हो सकता है, उसको कैसे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, Synthetic Fibres के टाइप्स क्या-क्या हैं, ठीक है, Synthetic Fibres का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हो सकता है। फिर जब हम लोग प्लास्टिक के बारे में जानेंगे तो ये जानेंगे कि प्लास्टिक क्या होता है, टाइप्स ऑफ Plastics के बारे में जानेंगे, उसके जो, आ, फ़ायदे हैं उसके बारे में जानेंगे और Plastics कहाँ कहाँ यूज़ होता है उसके बारे में भी जानने का प्रयास करेंगे। तो जो कपड़े अभी आपने पहने होंगे, जो कपड़ा अभी आपने पहना होगा वो फैब्रिक्स का बना हुआ होता है, ठीक है। वो जो स्मॉल स्मॉल धागा होता है ना उसको हम लोग फैब्रिक्स बोलते हैं। फैब्रिक्स दो टाइप का बन सकता है, ठीक है। फैब्रिक्स जो है वो फाइबर का बनता है, ये जो धागा है वो फाइबर का बनता है और फाइबर जो है वो दो तरह का होता है। एक होता है Natural Fibre, जैसे कि cotton का धागा, cotton का जो धागा है वो नेचुरल है। फिर आर्टिफिशियल सोर्स यानी कि जो इंसानों ने अपने दिमाग लगा के बनाया है उसको, उस तरह से जो फाइबर्स बनता है उसको हम लोग आर्टिफिशियल सोर्सेज से बोल सकते हैं। तो ये जो आपका POLYESTER हो गया, POLYESTER का जो धागा है वो आर्टिफिशियल सोर्स से मान सकते हो आप, ठीक है। अब देखो जो हमारा पहला तो था Natural Fibre, तो Natural Fibre को के बारे में तो हम लोग पढ़ नहीं रहे हैं, इसलिए हम लोग इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं Synthetic Fibre के बारे में। Synthetic Fibre को हम लोग Man Made Fibre भी बोलते हैं। इसका मतलब है कि वो मैन के द्वारा यानी कि ह्यूमन बींग्स के द्वारा बनाया जाता है। तो ह्यूमन बींग्स के द्वारा जो फाइबर्स बनता है उसको Synthetic Fibres बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो ये एक एग्जाम्पल है, आ, पेपर क्लिप का बना हुआ है। पेपर क्लिप भी इनफैक्ट आर्टिफिशियल फाइबर से ही बना हुआ है, ठीक है। अभी आपको एक होमवर्क है आपके लिए, आप कमेंट में बताना कि जैसे Natural Fibre है, ठीक है, Natural Fibre जैसे cotton हो गया, तो cotton से क्या बनता है, तो cotton से हमारा कपड़ा बनता है, क्लोथ्स बनता है, बेडशीट बनता है, ठीक है। उसी प्रकार से आर्टिफिशियल फाइबर जैसे कि POLYESTER, POLYESTER से क्या बनता है, POLYESTER से हमारा, हमारा कपड़ा भी बनता है और अलग-अलग चीज़ें भी बनती है। उसी प्रकार आप दो Natural Fibre से और दो आर्टिफिशियल फाइबर से बनने वाली चीज़ों के बारे में बता दो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एक बीड है, यानी कि छोटा-छोटा दाना का बना हुआ एक माला है और ये एक पेपर क्लिप है जो कि छोटे-छोटे पेपर क्लिप्स के द्वारा बनाया गया है। अब इस पेपर क्लिप को ध्यान से देखो, इसमें बहुत सारे पेपर क्लिप ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह है, ठीक है। अब एक पेपर क्लिप को अगर ले लेंगे तो इसको हम लोग बोलेंगे, मान लेते हैं इसका नाम देते हैं हम लोग एम, ठीक है, या ओ दे देते हैं, ज़्यादा रिलेटेबल लग रहा है तो ओ नाम देते हैं इसका हम, ये है हमारा ओ, ठीक है। अब ये ओ को हम लोग बोलेंगे Polymer, ठीक है। और जो छोटे-छोटे धागा है, जैसे ये वाला एक हमारा पेपर क्लिप है, एक पेपर क्लिप है, इसको हम लोग बोलेंगे Monomer, ठीक है। तो इसी प्रकार से ईच स्मॉल यूनिट, ठीक है, each small unit is actually chemical substance. यहाँ पर जो हमारा पेपर क्लिप है, इस पेपर क्लिप को जब हम लोग रियल लाइफ Polymer में देखेंगे तो ये छोटे-छोटे एक यूनिट जो है वो केमिकल सब्सटेंस होते हैं और ऐसे ही छोटा-छोटा केमिकल सब्सटेंस मिल करके बनता है Polymer. और यहाँ पे हम लोग पेपर क्लिप के बारे में बात कर रहे थे, तो पेपर क्लिप को आप चेंज कर दो केमिकल सब्सटेंस में, ठीक है। Polymer जो है उस वो आता है ग्रीक वर्ड से, पॉली, पॉली का मतलब मैनी, बहुत सारे, यहाँ पर पेपर क्लिप भी बहुत सारा था, और मर, मर का मतलब होता है यूनिट, पेपर क्लिप का एक यूनिट बहुत सारा था इसलिए वो Polymer हो गया, ठीक है। तो Polymer है एक ऐसा, Polymer एक ऐसा चीज़ है, या उसको हम लोग ऐसा वर्ड बोल सकते हैं जिसका, जिसका मतलब होता है कि बहुत सारे पार्ट्स का बना हुआ होना, ठीक है। अब Polymer हमारा नेचर में भी देखने को मिलता है, सिर्फ वो आर्टिफिशियल मैन मेड के द्वारा ही नहीं बल्कि नेचुरल में भी भगवान के द्वारा भी काफ़ी सारा Polymer बनाया गया है। एग्जाम्पल के तौर पे COTTON को ले लो, COTTON जो है एक Polymer है और इसका Monomer क्या हो गया, सेलुलोस। सेलुलोस को बना करके जोड़ जोड़ के ऐड कर करके एक Polymer बना जिसका नाम दिया गया COTTON। अब सेलुलोस क्या था, एक पर्टिकुलर यूनिट था, तो इस यूनिट को हम लोग बोलेंगे Monomer। मोनो का मतलब एक, मर का मतलब यूनिट, यानी कि एक यूनिट, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं Synthetic Fibres के टाइप्स के बारे में। तो पहला टाइप के बारे में जो डिस्क्रिप्शन हो रहा है वो है Rayon। हम लोगों ने क्लास सिक्स में पढ़ा था Silk फाइबर के बारे में, ठीक है। सिल्क वॉर्म कहाँ डिस्कवर किया था हम लोगों ने, क्लास सेवन में जाना था कि सिल्क वॉर्म जो है वो चाइना से डिस्कवर हुआ था, और वो चाइनीज़ जो है इतना खुश हो गए सिल्क वॉर्म को डिस्कवर करके कि उन्होंने दुनिया में किसी को बताया ही नहीं कि देखो भाई Silk हमारे पास है। तो इसी प्रकार से इंसानों ने सोचा, इंसानों ने बहुत सारे प्रयास किए Silk बनाने का। तो एक जो टाइप बना उसका नाम था Rayon, ठीक है। Rayon को Artificial Silk, आर्टिफिशियल यानी इंसानों द्वारा बनाया गया Silk भी कहा जाता है। ये जो Silk है ये बनाया गया था नाइनटीन सेंचुरी में, यानी कि उन्नीसवीं सेंचुरी में, यानी एटीन हंड्रेड सेवेंटीज़, एटीज़, नाइन्टीज़ के एंड में ये बनाया गया था और साइंटिस्ट लोगों के द्वारा ये बनाया गया था, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो इस, ये इतना खूबसूरत था, इसका इतना ज़्यादा सॉफ्ट था ये कि इसको नाम दे दिया गया Artificial Silk। ये जो Rayon था या Artificial Silk था, ये वुड पल्प के केमिकल ट्रीटमेंट से ऑब्टेन किया गया था, केमिकल ट्रीटमेंट से ये बनाया गया था। वुड पल्प यानी कि हो गया आपका जो लकड़ी के अंदर का गूदा होता है उसको वुड पल्प बोलते हैं। जैसे कि मान लो ये हमारा लकड़ी है, ठीक है, तो ये जो अंदर वाला गूदा होता है उसको हम लोग वुड पल्प बोलते हैं। तो वुड पल्प के केमिकल ट्रीटमेंट के बाद बनाया गया Rayon, ठीक है।
Rayon जो है हालाँकि नेचुरल सोर्स से निकलता है, क्योंकि वुड पल्प क्या है हमारा नेचुरल सोर्स है, वो तो भगवान के द्वारा बनाया गया लकड़ी, लकड़ी तो हम लोगों ने नहीं बनाया, लेकिन फिर भी इसमें जो केमिकल ट्रीटमेंट किया गया इसलिए इसको बोला जाता है Man Made Fibre. अब मैन मेड के है यानी कि इंसानों द्वारा बनाया जाता है, इंसान तो कई सारा बहुत ज़्यादा Rayon बना सकते हैं, लेकिन भगवानों के द्वारा जो सिल्क बनाया गया वो बहुत ज़्यादा उसका प्रोडक्शन नहीं होता है। इसलिए जो Rayon है यानी कि जो Artificial Silk है वो असली सिल्क जो Natural Silk है उससे काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता है। और ये सिल्क फाइबर में वुवन उसको साथ में उसको बना करके मतलब मिला करके नए नए कपड़े भी बनाए जा सकते हैं। अब Rayon जो है इसको अलग-अलग कलर्स में डाई किया जा सकता है, इसको अलग-अलग कलर्स में भिगो के इसका कलर चेंज किया जा सकता है। Rayon को cotton के साथ मिक्स करके बेडशीट बनाया जा सकता है, या फिर ऊन के साथ वूल के साथ मिक्स करके कारपेट, ये जो कालीन है ये बनाया जा सकता है Rayon का, ये सब इस्तेमाल किया जा सकता है। अब दूसरा जो इंसानों के द्वारा बनाया गया Synthetic Fibre है वो है Nylon। Nylon बनाया गया था 1931 में, ठीक है। अच्छा, Nylon के बारे में एक स्टोरी ये है कि Nylon दो वर्ड से बना है, एक है न्यूयॉर्क और एक है लंदन, ठीक है। तो ये एक ट्रिविया है। अब ये जो Nylon है ये बनाया गया था, ये भी चूँकि कोई भी चीज़ बनता है तो वो तो नेचुरल रिसोर्स तो उसका बेस होगा ही ना, तो Nylon जो है वो विदाउट एनी नेचुरल सोर्स बनाया गया था, यानी कि Nylon को जब बनाया गया तो उसमें ना ही प्लांट ना ही एनिमल का नेचुरल रॉ मटेरियल को यूज़ किया गया, ये कोयला से बनाया गया था, ठीक है। कोयला, पानी और हवा, ये तीनों से बनाया गया था। ये ना तो न एनिमल का फाइबर से और ना ही प्लांट का फाइबर से बनाया गया था। तो इसको हम लोग कह सकते हैं Nylon जो था वो पहला फुल्ली Synthetic Fibre था, यानी कि पहला ऐसा सिंथेटिक ऐसा फाइबर था जो कि पूरी तरीके से इंसानों ने बनाया था। Nylon फाइबर जब बन के तैयार हुआ तो पता चला हम लोगों को कि Nylon फाइबर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इलास्टिक है, यानी इसको हम लोग खींच सकते हैं और काफ़ी हल्का होता है। कभी आप टच करोगे ना Nylon को तो वो काफ़ी ज़्यादा हल्का होगा, ठीक है। ये इतना ज़्यादा लस्चरस था, मतलब ये बहुत ज़्यादा शाइनी था, ठीक है, और इसको धोने में काफ़ी आसानी होती थी, इसलिए ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गया, बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया और लोग इसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ करने लगे। फिर जैसे जैसे मार्केट में Nylon बढ़ने लगा तो इंसानों ने Nylon का अलग-अलग चीज़ें बनाना स्टार्ट कर दिया, जैसे कि मोज़ा हो गया, रोप्स हो गया, टेंट हो गया, टूथब्रश हो गया, ठीक है, कार सीट्स हो गया, बेल्ट हो गया, ये सब देखो टूथब्रश ये सब भी Nylon का ही होता है। और टूथब्रश कितना हल्का होता है, है ना। फिर कार का सीट बेल्ट हो गया, स्लीपिंग बैग्स हो गया, जो आपका अपना जो पर्दा है, ये कर्टन्स, ये सब, ये सब भी Nylon का ही बनाया हुआ है, ठीक है। Nylon पैराशूट्स बनाने में भी काम आता है, क्योंकि पैराशूट्स काफ़ी ज़्यादा हल्का होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, इलास्टिक होता है, ठीक है। साथ ही साथ ये रॉक क्लाइंबिंग करने के लिए जो रोप्स होते हैं उसको बनाने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है और इसी से वो रोप्स भी बनता है। क्यों? क्योंकि Nylon से जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गनेस उसको मिलती है। अगर आपको ये पता करना है कि Nylon कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो उसके लिए आपके लिए एक एक्टिविटी दिया गया है। एक्टिविटी में क्या है कि एक तरह से जैसे तराजू होता है ना, तो तराजू एक तरह से बना दो, ठीक है। इसमें आप डाल दो एक आ, COTTON का पहले एक धागा डाल दो, थ्रेड डाल दो और यहाँ पे एक तराजू बना दो, ठीक है। अब उसमें आप वेट डालो, मान लो कि आधा के जी, एक के जी, इस तरह का वेट डालो। देखो कि कितना वेट में ये टूटता है। मान लेते हैं कि अढ़ाई सौ ग्राम का वेट डाले और जो COTTON का जो रस्सी था, जो थ्रेड था, वो टूट गया, ठीक है। तो उसी प्रकार से आप अलग-अलग चीज़ों को डाल के उसमें देख सकते हो, मतलब वो थ्रेड बना सकते हो। फॉर एग्जांपल COTTON का थ्रेड डाले तो कितना वेट लगा उसको तोड़ने में, मान लेते हैं अढ़ाई सौ ग्राम, ठीक है। वूल ऊन का डाले तो मान लेते हैं पाँच सौ ग्राम का वेट डाले और वो टूट गया। सिल्क डाले तो मान लेते हैं कि एक किलो का वेट डाले और वो टूट गया। Nylon का डाले तो कितना वेट में टूटा, कम से कम तीन चार पाँच के जी वेट में वो टूटेगा, ठीक है। इनफैक्ट वहाँ तक भी वो नहीं टूटेगा। तो इससे हम लोग जान सकते हैं कि Nylon कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, उसका जो थ्रेड है वो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो Nylon का स्ट्रॉन्गनेस से अब हम लोग आगे बढ़ते हुए आते हैं POLYESTER और Acrylic में। POLYESTER भी एक Synthetic Fibre है, इंसानों के द्वारा बनाया गया है। POLYESTER का खुशी, खूबी ये है कि वो रिंकल्ड नहीं होता, यानी कि जैसे हम लोग COTTON का कपड़ा अगर रखोगे आप मोड़ के तो देखना उस वो एकदम सुकुड़ा सिकुड़ जाएगा, ठीक है। बट POLYESTER जो है वो सिकुड़ता नहीं है, ठीक है, वो हमेशा एकदम सही रहता है और उसको धोने में भी, वॉश करने में भी काफ़ी आसानी होती है। इसलिए इसको ड्रेस बनाने में, POLYESTER का ड्रेस बनाना काफ़ी ज़्यादा इजी होता है। जैसे हमने स्टार्टिंग में ही कहा था कि POLYESTER का भी ड्रेस बनता है, POLYESTER का भी कपड़ा बनता है। इसका यही कारण है कि POLYESTER जो है वो सिकुड़ता नहीं है जल्दी और उसको धोना बहुत आसान होता है, ठीक है। हम हम लोगों ने आसपास में देखा ही होगा कि लोग POLYESTER का शर्ट पहनते हैं, कोई कोई उस शर्ट उसका टी शर्ट पहनता है, ठीक है। अब टेरिलीन जो है वो POLYESTER का एक टाइप है, टेरिलीन जो है POLYESTER का एक टाइप है और वो POLYESTER और POLYESTER चूँकि उससे कपड़ा बनता है तो टेरिलीन से भी कपड़ा बनता है, ठीक है। टेरिलीन को इनफैक्ट POLYESTER को बहुत ही फाइन थ्रेड्स में या फाइन फाइबर्स में ड्रॉ करके उसको अच्छी तरीके से कुछ भी बनाया जा सकता है। फॉर एग्जांपल टी शर्ट बन सकता है, वो कपड़ा बन सकता है, पेंट बन सकता है, ठीक है।
अब हमारी जो एक चुटकी है वो बोल रही है कि उसकी माँ हमेशा पीईटी बॉटल्स खरीदती है, पीईटी डार डार्स खरीदती, जार्स खरीदती है। क्यों? क्योंकि उसमें वो राइस और शुगर को रखती है। अब पीईटी क्या होता है? तो पीईटी होता है पॉलीइथिलीन टेट्रीफेलेट, ये भी एक POLYESTER है। POLYESTER जैसे हम लोगों ने पहले बताया वो सिकुड़ता नहीं है। अब POLYESTER का यहाँ पर क्या यूज़ हो रहा है? तो POLYESTER को बॉटल्स बनाने में, यूटेंसिल्स बनाने में जो किचन में काम आता है, उसके बाद फिल्म्स वायर बनाने में, उस ये सब चीज़ों बनाने में POLYESTER का यूज़ किया जाता है। POLYESTER के बॉटल्स में यहाँ पे राइस और शुगर रखा जा रहा है, तो उसमें आप चाय पत्ती भी रख सकते हो, कॉफ़ी भी रख सकते हो, ठीक है। POLYESTER दो वर्ड्स का बना हुआ है, पॉली और स्टर। हम लोगों ने पहले पढ़ा था पॉली का मतलब क्या होता है, पॉली का मतलब होता है मैनी। तो बहुत सारे ईस्टर्स का बना हुआ जो यूनिट होता है, जो कंपाउंड होता है, उसको हम लोग POLYESTER बोलते हैं, ठीक है। ईस्टर्स ऐसा केमिकल्स होते हैं जो कि जो कि उसका स्मेल बहुत अच्छा आता है, ठीक है। अब फैब्रिक्स जो बनता है POLYESTER का, यानी इस यानी कि ईस्टर्स का, जैसे पॉलीकॉट हो गया, पॉलीवूल हो गया, टेरिकॉट हो गया। इसमें पॉलीकॉट में क्या COTTON का बहुत सारा, वूल में पॉली वूल में क्या है बहुत सारा पॉल वूल का बहुत सारा कंपाउंड बन करके एक कपड़ा बना हुआ है। टेरिकॉट में क्या है टेरिलीन और COTTON, ठीक है। इसी तरह से दो फाइबर्स को बना करके मिला करके बनाया गया। जैसे हम लोगों ने पहले बताया पॉलीकॉट मतलब POLYESTER और COTTON, टेरिकॉट मतलब टेरिलीन और COTTON, ठीक है। तो इस प्रकार से दो या दो से ज़्यादा फाइबर्स को मिला करके भी एक कपड़ा बनाया जा सकता है। अब हम लोगों ने बहुत सारे सस्ते शॉल्स या स्वेटर्स मार्केट में देखे होंगे, खास करके जब सर्दी होती है तब, विंटर जब होता है तब, ठीक है। ये सब इसलिए इतना सस्ता है क्योंकि ये नेचुरल वूल का नहीं बनता है, नेचुरल वूल का नहीं बनता है। ये इंसानों के द्वारा जो एक तरह से Synthetic Fibre है जिसका नाम है Acrylic, उसका बना होता है। अब जो हम लोग नेचुरल वूल का कपड़ा पहनते हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है, लेकिन Acrylic का जो कपड़ा होता है दो सौ तीन सौ रुपये में बिक जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता है। Acrylic का जो कपड़ा होता है वो काफ़ी सारे कलर्स में आता है, जैसे लाल, ब्लू, काला, सादा, है ना। और ये जो Acrylic है, Acrylic का जो कपड़ा बनता है ये काफ़ी समय तक चलता है। हालांकि वूल का भी काफ़ी समय तक चलता है, बट ये काफ़ी समय तक चलता है। चूँकि ये सस्ता है इसलिए इसका जो डिमांड है वो वूल से भी ज़्यादा डिमांड होता है इसका, ठीक है। क्लास सिक्स में हम लोगों ने अलग-अलग फाइबर्स को जलाया था। जलाने के बाद हम लोगों ने ये पाया था कि जो Synthetic Fibres होता है वो जब जलता है तो वो पूरा पिघल जाता है, लेकिन जब Natural Fibres जलता है तो वो पूरी तरह अच्छे तरीके से पिघलता नहीं है और वो धीरे-धीरे जलता है। तो Synthetic Fibre का ये एक बहुत बड़ा नुकसान है कि वो तुरंत जल जाएगा और फटाक से मेल्ट हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि मान लो अगर आप या मान लेते हैं कि कोई कपड़ा रखा हुआ है, एक जगह COTTON कपड़ा रखा हुआ है, एक जगह POLYESTER का कपड़ा रखा हुआ है, या फिर आप मान लो टेरिलीन का कपड़ा रखा हुआ है या Acrylic का कपड़ा रखा हुआ है, दोनों में अगर आग लग जाएगा तो पहले Acrylic का कपड़ा जल जाएगा। इसका मतलब है अगर कोई इंसान चीप या फिर सस्ता वाला शॉल या Acrylic का शॉल या फिर पॉलीकॉट टेरलिन का कपड़ा पहना हुआ है या Acrylic का कपड़ा पहना हुआ है, ये सब पहन के अगर उसको आग लग जाएगा तो उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, उस इंसान को भी नुकसान हो सकता है, साथ ही साथ वो जो कपड़ा है वो तो चला ही जाएगा। लेकिन अगर COTTON कपड़ा पहना हुआ होगा तो उसको कम नुकसान होगा क्योंकि COTTON धीरे धीरे जलता है, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है कि सिंथेटिक क्लोथ्स पहन के किचन में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि किचन में फायर का, फायर लगने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस होता है, ठीक है। एक बात और, जितने भी Synthetic Fibres बनते हैं सारे Synthetic Fibres पेट्रोलियम ओरिजिन के होते हैं, इसलिए उनको पेट्रोल केमिकल्स भी कहा जाता है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं Synthetic Fibres के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो मान लेते हैं कि कभी बारिश हो रहा है, बारिश हो रहा है तो आप कौन सा अम्ब्रेला लेना पसंद करोगे, COTTON का अम्ब्रेला या फिर Synthetic Fibre का अम्ब्रेला? ऑब्वियस सा बात है Synthetic Fibre का अम्ब्रेला, क्योंकि COTTON का अम्ब्रेला क्या होगा, जैसे ही बारिश होगा तो वो पूरा भीग जाएगा और वो आपके फ़ायदे का नहीं रहेगा। तो Synthetic Fibres के पास यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, बहुत अलग टाइप का कैरेक्टरिस्टिक होता है, जिससे वो पॉपुलर ड्रेस मटेरियल बन जाता है। जैसे कि वो काफ़ी जल्दी तरीके से सूख जाएगा, काफ़ी दिनों तक चलेगा, काफ़ी सस्ता होगा और बहुत मतलब मार्केट में आसानी से आपको मिल जाएगा और उसमें बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ़ भी नहीं होगा उसको मेंटेन करने में। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, एक COTTON का कपड़ा है, ठीक है, ये है COTTON हमारा, ये है हमारे लेते हैं POLYESTER हमारा, ठीक है। जैसे ही आप उसको गीला करोगे या काचो या उसको धोगे, वॉश करोगे, तो सुखाने में उसको, COTTON को सूखने में काफ़ी टाइम लगेगा, मान लेते हैं पाँच घंटा, POLYESTER को सूखने में तीन घंटे, ठीक है। कौन आप लेना पसंद करोगे? ऑब्वियसली POLYESTER। दूसरी नंबर बात, COTTON आपका मान लेते हैं रेगुलर एकदम रफ यूज़ करोगे एक साल चलेगा, POLYESTER आप रफ यूज़ करोगे तो कम से कम तीन साल चलेगा, ठीक है। COTTON आपका अच्छा से अच्छा वाला COTTON आपको पाँच सौ रुपये में पड़ेगा मान लेते हैं, POLYESTER आपको सौ रुपये में पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद COTTON जब आप रखोगे शर्ट, COTTON का शर्ट मान लो आपके पास है, आपने उसको रख दिया कहीं पर, आपको पार्टी में जाना है तो आप उसको पहले प्रेस करोगे, अच्छे तरीके से उसको डाई करके प्रेस करोगे। POLYESTER का अगर शर्ट आपने कहीं रखा हुआ है, आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको ज़रा सा मतलब आप उसको ज़रा सा प्रेस कर दो, आयरन कर दो, वरना ना भी करो तो भी चलेगा। अब आप बताओ कि कौन सा कपड़ा आप लेना पसंद करोगे अगर आप नॉर्मल आदमी हो तो आप POLYESTER लेना पसंद करोगे, है ना, क्योंकि इसमें बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, हैं। अब Synthetic Fibre के बारे में हम लोगों ने काफ़ी बात किया, काफ़ी ज़्यादा बात किया, अच्छे तरीके से बात किया। I hope कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो।
कि Synthetic Fibre क्या क्या होते हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होते हैं, वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है। अब Synthetic Fibre को हम लोग अलग रखते हैं और आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि है Plastics. Plastics तो भाई साहब आज का डेट में Plastics बहुत जगह मिलता है, हर जगह मिलता है, है ना। एवरीडे यूज़ में हम लोग प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे कप देख लो प्लास्टिक का, चेयर देख लो प्लास्टिक का, टेबल देख लो प्लास्टिक का, बच्चों लोगों का टॉय देख लो प्लास्टिक का, है ना। अब आ, दो तरह का, इनफैक्ट दो तरह का अरेंजमेंट होता है पॉलीमर्स का। पॉलीमर्स का जो दो तरह का अरेंजमेंट होता है वो होता है एक ऐसा लीनियर सीधा है, देखो लीनियर सीधा है, दूसरा है क्रॉस लिंक्ड, यानी कि इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, चारों तरफ से ये लिंक्ड है, ये डब्बा चारों तरफ से लिंक है तो क्रॉस लिंक हो गया। ये डब्बा सीधा सीधा लिंक है तो ये लीनियर हो गया, ठीक है। दो तरह का होता है अरेंजमेंट। अब इस, ये इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस टॉपिक में। तो प्लास्टिक ऐसा Polymer है, वो भी इनफैक्ट Synthetic Fibre से बना होता है, ठीक है। हर प्लास्टिक का अरेंजमेंट एक जैसा नहीं होता, जैसे हम लोगों ने जाना पहले ही लीनियर यानी कि सीधा, क्रॉस लिंक्ड यानी कि चारों तरफ से। तो दो तरह का अरेंजमेंट होता है, पहला होता है लीनियर और दूसरा होता है क्रॉस लिंक्ड। अब जो Plastics है वो भी उसी टाइप से बनता है, लीनियर अरेंजमेंट से ही बनता है और क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट से भी बनता है। Plastics इतना ज़्यादा यूज़ में क्यों है? क्योंकि इसका बहुत सारा फ़ायदा है। पहला फ़ायदा ये है कि प्लास्टिक को हम लोग रिसाइकल कर सकते हैं। ये जो हमारा चेयर है इसको हम लोग हीट कर देंगे तो ये पिघल के दूसरा फॉर्म में आ सकता है, जैसे कि कोई एक जार का फॉर्म में आ जाएगा या एक टेबल का फॉर्म में आ जाएगा। इसको हम लोग पाँच साल तक लगातार यूज़ करते रहेंगे, यानी कि रीयूज़ कर सकते हैं, इसको कलर कर सकते हैं, ठीक है। Plastics को हम लोग रोल करके सीट बना सकते हैं, उसको तार में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा अलग-अलग टाइप का यूज़ होता है। अब एक हम लोग का एक कैरी बैग होता है, है ना, मतलब जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वो इस्तेमाल हम लोग को नहीं करना चाहिए, उसको हम लोग यूज़ नहीं करना चाहिए हम लोगों को, वो उसका नाम है Polythene बैग, या आप बोल सकते हो नॉर्मल लैंग्वेजेस में, लैंग्वेजेस में Plastics या Polythene बैग, ठीक है। Polythene बैग होता है इथीन का बना हुआ होता है। बहुत सारे जब इथीन का यूनिट मिल के बनाते हैं एक प्लास्टिक तो उसको बोलते हैं हम लोग Polythene। Polythene का नॉर्मल यूज़ होता है मार्केट प्लेस में, हम लोग उसको लेके जाते हैं और वहाँ पे हम लोग सामान खरीद के उसको लेते आते हैं घर में Polythene बैग्स का इस्तेमाल करके, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा हमारे इन्वायरमेंट को डिफॉर्म कर रहा है, तो उसके बारे में हम लोग आगे बात करते हैं। बट ऐसे Plastics, जैसे हम लोगों ने जाना कि प्लास्टिक अलग-अलग फॉर्म में बन सकता है, ऐसे Plastics जिसको हम लोग डिफॉर्म करके उसको हम लोग चेंज कर देंगे, उसका जो शेप है वो चेंज कर देंगे गर्म करके, तो इसको हम लोग बोलते हैं Thermoplastics. यानी कि जो हमारा चेयर था यहाँ पर, ठीक है, ये हमारा चेयर था मान लेते हैं, इसको हम लोगों ने क्या किया, इसको हम लोगों ने, इसको हम लोगों ने क्या किया, हीट किया। हीट करने के बाद ये डिफॉर्म हो गया, ठीक है। डिफॉर्म होने के बाद इस चेयर का जितना भी प्लास्टिक था वो हम लोगों ने एक जग में बना दिया, ठीक है। तो ऐसे जो Plastics होते हैं इसको हीट करने के बाद वो डिफॉर्म हो जाएगा, वो मेल्ट हो जाएगा, तो उस वो बेंट हो सकता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक्स। थर्मोप्लास्टिक्स का एग्जाम्पल है Polythene और पीवीसी, यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड। पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है वो आपका देखने को सबसे ज़्यादा मिलता है पाइप्स में, वाटर पाइप्स में, ठीक है। वाटर पाइप्स का जो आपका प्लास्टिक बना हुआ होता है वो पीवीसी का ही बना हुआ होता है। अब हम लोग जानते हैं Thermosetting Plastics के बारे में। Thermosetting Plastics ऐसा प्लास्टिक होता है जो एक बार जिस तरह से बन गया वो फिर उसको गर्म कर दो तो वो सॉफ्ट नहीं होता है। ऐसे वाले को बोलते हैं हम लोग Thermosetting Plastics. एग्जाम्पल के तौर पे बेकेलाइट हो गया, मेलामाइन हो गया। अब बेकेलाइट कहाँ पे यूज़ होता है, तो बेकेलाइट यूज़ होता है इलेक्ट्रिकल स्विचेस में। इलेक्ट्रिकल स्विचेस जब देखो आप, जब हाई टेम्परेचर होगा तो वो गल के गिर जाएगा। अब वो जो गल के गिर गया प्लास्टिक, उसको हम लोग चेयर नहीं बना सकते हैं, उसको हम लोग मग नहीं बना सकते हैं, कुछ नहीं बना सकते हैं। वो एक बार जब गल के गिर गया तो ख़त्म कहानी उसका, ठीक है। तो ऐसे Thermosetting Plastics को, ऐसे जो Plastics होते हैं उसको हम लोग Thermosetting Plastics बोलते हैं, ठीक है। तो Plastics के दो टाइप्स हम लोगों ने जाना, पहला था थर्मोप्लास्टिक, दूसरा था Thermosetting Plastics. अब Thermosetting प्लास्टिक के दो एग्जांपल दे, दे दिया गया है, बेकेलाइट और मिलेमाइन। बेकेलाइट जैसे हम लोगों ने बात किया, इलेक्ट्रिकल स्विचेस हो गया, अलग-अलग यूटेंसिल्स का हैंडल, जैसे कि ये देखो एक यूटेंसिल है, इसका हैंडल ये किससे बना हुआ है, तो ये बेकेलाइट से बना हुआ है। ये अगर हीट भी होगा तो ये जल्दी से पिघलेगा नहीं, इसलिए इंसानों को ये राहत देता है, ठीक है। मेलेमाइन जो होता है वो फायर को लगने नहीं देता है, फायर को रेसिस्ट करता है और वो हीट को काफ़ी बेहतर तरीके से टॉलरेट भी कर सकता है दूसरे Plastics के मुकाबले, ठीक है। मेलेमाइन का इस्तेमाल कहाँ होता है, तो फ्लोर का टाइल्स बनाने में इस्तेमाल होता है, किचन वेयर बनाने में इस्तेमाल होता, इस्तेमाल होता है, जहाँ पर कि फायर को रोका जा सके, जहाँ पर कि फायर को रेसिस्ट किया जा सके। अब plastic as a material of choice, आज के डेट में अगर हम लोगों को ये सोचा जाए, अगर आप सोचो कि आप अपना खुद घर में देख लो कि सामान कहाँ रखा गया है प्लास्टिक में, जैसे कि नमक कहाँ है प्लास्टिक में, स्पाइसेस कहाँ है प्लास्टिक में, वाटर कहाँ है प्लास्टिक बॉटल में, मिल्क कहाँ है प्लास्टिक बॉटल में, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोगों ने प्लास्टिक का इतना ज़्यादा कन्वीनियंसली यूज़ किया है, इतना ज़्यादा वो हम लोग हमारे लिए कन्वीनियंट है कि हम लोग उसको हर जगह यूज़ करते हैं। आज के डेट में यूटेंसिल्स भी प्लास्टिक का, ठीक है। अब ये क्यों होता है, क्योंकि उसका जो वेट है वो बहुत हल्का होता है। जो Plastics का जो चीज़ें हैं, जैसे कि हमारा प्लेट हो गया या चेयर हो गया, काफ़ी हल्का है, प्राइस भी बहुत कम है, स्ट्रेंथ भी उसमें बहुत ज़्यादा होता है। चेयर पे अगर आप पाँच साल से बैठे जा रहे हो, आज तक वो नहीं टूटा, तो इस, इसका मतलब उसमें स्ट्रेंथ है, ठीक है। उसको हैंडल करना बहुत आसान होता है।
चूँकि वो हल्का है इसलिए आप उसको एक जगह से दूसरे जगह ले ले जा सकते हो, ठीक है। चूँकि Plastics हल, हल्का है मेटल्स के कंपैरिजन में, इसलिए Plastics को कार में, एयरक्राफ्ट में, स्पेसक्राफ्ट में यूज़ किया जाता है। Plastics का स्लीपर्स में जो आप चप्पल पहनते हो रोज़ यूज़ के लिए स्लीपर्स, उसमें जो आ, आप यूज़ करते हो वो भी प्लास्टिक का बना हुआ होता है, फर्नीचर का बना हुआ होता है, ठीक है। तो ये सब Plastics का जो है वो काफ़ी सारे आ, उसके फ़ायदे हैं। प्लास्टिक जो है नॉन रिएक्टिव है। अगर आप देखो लोहा, आयरन, आयरन जो है चूँकि वो मॉइस्चर में रहेगा तो वो रिएक्ट कर जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा। बट अगर आप प्लास्टिक को देखो तो वो हवा और पानी से रिएक्ट नहीं करता है और इसलिए ये जो प्लास्टिक है ये काफ़ी दिनों तक चलता है। प्लास्टिक हल्का होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, ड्यूरेबल होता है, ठीक है। अलग अलग शेप और साइजेस में उसको बनाया जा सकता है। वो मेटल से काफ़ी ज़्यादा सस्ता मिलता है, इसलिए Plastics का इंडस्ट्रीज़ में, हाउस होल्ड हाउस होल्ड्स में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। प्लास्टिक जो है वो पुअर कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। अगर आप प्लास्टिक का चेयर और मेटल का चेयर, लोहे का चेयर अगर आप धूप में रख दोगे तो प्लास्टिक का चेयर कम गर्म होगा, ठीक है। और इलेक्ट्रिसिटी भी प्लास्टिक जो है वो कंडक्ट नहीं करता है। अगर इलेक्ट्रिसिटी आप उससे पास करोगे तो वो सर, मतलब हीट के कारण वो गल जाएगा, अगर वो Thermoplastic है तो, ठीक है। इसलिए आप देखो जो इलेक्ट्रिकल्स वायर है उसमें प्लास्टिक का कवरिंग होता है, स्क्रू ड्राइवर का जो हैंडल्स है उसमें प्लास्टिक का कवरिंग होता है। तो प्लास्टिक यहाँ पर जो है वो पुअर कंडक्टर है। मेडिकल केयर में भी प्लास्टिक का काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है। टैबलेट्स का जो पैकेजिंग होता है वो भी आपका प्लास्टिक का बना हुआ होता है। स्टिचिंग वाउंड्स का जो थ्रेड्स है वो भी प्लास्टिक का है। सिरिंज जो है वो भी प्लास्टिक का है। जो डॉक्टर्स लोग ग्लव ग्लव्स पहनते हैं वो भी प्लास्टिक का है, ठीक है। बहुत जगह स्पेशल प्लास्टिक कुकवेयर भी मिल रहा है माइक्रोवेव ओवन में काम करने के लिए, ठीक है। टेफ्लॉन का, टेफ्लॉन भी एक तरह से Synthetic Fibre ही है, ठीक है। उसके बाद टेफ्लॉन जैसे मैंने बताया, टेफ्लॉन एक ऐसा प्लास्टिक है, स्पेशल प्लास्टिक है जो कि जिसमें पानी जो है स्टिक नहीं करता है, इसलिए इसका कुकवेयर में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब हम लोग जानते हैं कि ये क्यों हमारे लिए नुकसानदेह है, क्यों हमारे लिए ये लॉस मेकिंग चीज़ है प्लास्टिक। प्लास्टिक इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान करता है, ठीक है। प्लास्टिक इन्वायरमेंट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान करता है और सबसे ज़्यादा तो Polythene बैग, क्योंकि हम लोग Polythene बैग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब देखो दो तरह का चीज़ होता है, जब हम लोग फेंकते हैं कोई चीज़ को, जब हम लोग वेस्ट बना के कोई चीज़ को फेंक देते हैं बाहर में ओपन में, तो दो तरह की चीज़ें होती हैं। पहला होता है बायोडिग्रेडेबल, दूसरा होता है non biodegradable. Biodegradable ऐसा चीज़ होता है जो नेचुरल प्रोसेस के थ्रू, बैक्टीरिया के एक्शन के थ्रू वो हमारे इन्वायरमेंट में अच्छे तरीके से घुल मिल जाता है। दूसरा होता है नॉन बायोडिग्रेडेबल, वो ऐसा एलिमेंट होता है, ऐसा चीज़ें होती है, ऐसा ऐसा सब्सटेंस होता है, ऐसा वेस्ट होता है जिसको कि नेचुरल प्रोसेस के थ्रू हम लोग उसको एनवायरनमेंट में नहीं मिला सकते हैं, ठीक है। वो ईजिली डिकम्पोज नहीं होता है, उसको बोलते हैं हम लोग नॉन बायोडिग्रेडेबल। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप खुले जगह पर वेजिटेबल्स या फ्रूट्स या जहाँ पर आपका कचरा रखा जाता है वहाँ पे अगर आप फ्रूट्स वेजिटेबल्स रखोगे तो एक से दो हफ्ते में वो ख़त्म हो जाएगा और वो सॉइल में जाके मिल जाएगा। ऐसे मटेरियल को बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल। उसी प्रकार पेपर जो है वो दस से तीस दिन में मिल जाएगा, ऐसे मटेरियल को बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल। कॉटन क्लोथ दो से पाँच महीने में बायोडिग्रेडेबल। वुड्स दस से पंद्रह साल में वो भी बायोडिग्रेडेबल। वुलन क्लोथ्स एक साल में वो घुल मिल जाएगा तो वो भी बायोडिग्रेडेबल हो गया। अब टीन, अल्युमिनियम और अदर मेटल कैंस जो है वो सौ से पाँच सौ साल में जा कर के वो घुलता मिलता है इन्वायरमेंट में। ऐसे मटेरियल्स को बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग बात करें हमारा जो सुपरस्टार है प्लास्टिक बैग्स, प्लास्टिक बैग्स दो सौ, तीन सौ, चार सौ साल में जाके वो इन्वायरमेंट में घुलेगा मिलेगा, और वो भी घुलेगा मिलेगा अच्छे तरीके से या नहीं वो भी कोई गारंटी नहीं है। तो ऐसे मटेरियल्स को हम लोग बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि जो प्लास्टिक बैग्स है ये अच्छे तरीके से नहीं घुलता मिलता है, डिकम्पोज नहीं होता है एनवायरनमेंट में, इसलिए हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि अलग-अलग जानवरों के लिए भी। आपने देखा ही होगा कि बहुत जगह पर गाय आती हैं वो प्लास्टिक बैग खा जाती हैं, प्लास्टिक बैग खाने के कारण उनका डेथ भी हो सकता है। प्लास्टिक्स जो है वो ओशियन में पहुँच चुका है और फिशेस जो है वो माइक्रो प्लास्टिक खा खा के उन लोगों का सेहत जो है वो ख़राब हो जाता है, ठीक है। अब जो गाय जो गार्बेज डंप से खाती है, इनफैक्ट वो पॉलीथीन उनका पेट में चला जाता है, इससे क्या होता है उनका जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है वो चोक कर जाता है और इसलिए उनका जो स्टोमक है उसमें लाइनिंग पड़ जाता है और उन इसके कारण उनका मौत हो जाता है। सिर्फ काउज ही नहीं बल्कि अलग-अलग भी बहुत सारे एनिमल्स हैं, जैसे कि डॉग्स हो गया, कैट्स हो गया, सब कुछ, ठीक है। हम लोग प्लास्टिक बैग थ्रो कर देते हैं, ये चला जाता है हमारा ओशियन में। ओशियन में जाने के बाद वहाँ पर वो प्लास्टिक बैग्स छोटे-छोटे अंश में आ जाता है, माइक्रो प्लास्टिक बन जाता है। जब माइक्रो प्लास्टिक बनता है जो मछलियाँ उसको खाती है, फिर बायो एक्यूमुलेशन होता है। ये सब आप आगे आने वाले क्लासेस में पढ़ोगे। इसी कारण कि हमारा मछली जो है वो मछली जो है उनको प्रॉब्लम होता है रहने में, ठीक है। अब इसका मतलब सबसे बड़ा इसमें रिस्पॉन्सिबल कौन है? इंसान। हम लोग ही प्लास्टिक को यूज़ करते हैं। आपने कभी देखा है कि कोई कुत्ता प्लास्टिक लेकर के जा रहा है मार्केट में सामान लाने के लिए, या कोई बिल्ली जा रही है, या कोई गाय जा रहा है? बिल्कुल नहीं। तो इंसान ही सबसे बड़ा इसका कसूरवार है, अब इंसान को ही इसमें कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले, सबसे पहली बात है कि जो बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसको अलग कर दो। इसका मतलब जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है वो जा करके इन्वायरमेंट में अच्छे तरीके से घुल मिल जाएगा। नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को आप अलग कर दो। अब उसको अलग करने का क्या मतलब है कि आप उसको रिसाइकल करो, खुद से रिसाइकल करो, उसको रीयूज़ करो, है ना, और उसको ज़्यादा टाइम तक उसको यूज़ करते जाओ। अब as a responsible citizen citizen एक अच्छे नागरिक होने के कारण, जिम्मेदार नागरिक होने के कारण आपको 5 आर फॉलो करना चाहिए। 5 आर, पहला आर है रिड्यूस, यानी कि कम से कम प्लास्टिक का आ, सेवन करेंगे। आप अभी शपथ लो कि हम कम से कम प्लास्टिक का यूज़ करेंगे। रीयूज़, एक ही प्लास्टिक को हम 50 बार यूज़ करेंगे कम से कम, ठीक है। उसके बाद रिसाइकल, जो प्लास्टिक ख़राब हो गया है उसको हम रिसाइकल करेंगे। इससे क्या होगा, नया प्लास्टिक्स नहीं बनेगा, नया प्लास्टिक्स नहीं बनेगा, इसका मतलब इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं करेगा। रिकवर, जो प्लास्टिक्स हम लोगों ने खो दिया है या जो इन्वायरमेंट में ऐसे पड़ा हुआ है उसको हम लोग इकट्ठा करके फिर से उसको यूज़ करेंगे। और रिफ्यूज़, यानी कि जब हम लोगों को बताया जाएगा दुकानदार के द्वारा या फिर किसी और तरीके से हम लोग को ये कहा जाएगा कि प्लास्टिक का यूज़ करो, तो हम लोगों को प्लास्टिक का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। और आप लोगों के लिए एक और जानकारी, पहली बात, प्लास्टिक बैग्स को पानी में मत फेंकना, क्योंकि पानी में फेंकोगे तो वो जैसे हमने बताया मछलियाँ खाएगी और उनका सेहत ख़राब होगा। रोड पे मत फेंकना, रोड पे फेंकोगे तो एनिमल्स खा लेगा। हमेशा जब भी शॉपिंग करने निकलो एक कॉटन कैरी बैग या एक जूट बैग अपने साथ लेके जाओ, ताकि आपको प्लास्टिक का यूज़ ना करना पड़े, ठीक है। जितना कम से कम हो सके उतना कम से कम प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ करना। तो इन सब बातों के साथ साथ आपका आज का क्लास ख़त्म होता है, आज का वीडियो ख़त्म होता है। आपके लिए क्वेश्चंस मैंने पहला दो क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ Acrylic क्या होता है, Artificial Silk क्या होता है, nylon, plastic, polyester, polymer, polythene, rayon, synthetic fibres, terylene, thermoplastic और Thermosetting Plastics क्या होता है। इसको आप अपना एक कॉपी में लिखो और उसका फ़ोटो खींच के कमेंट सेक्शन में उसको डाल दो। आपके आंसर का इंतज़ार करूंगा। And thank you very much. अगर कुछ भी पूछना है, बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर भी करो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you very much.